तो क्लास आपकी ये फर्स्ट है फंडामेंटल ऑफ इन्वेस्टमेंट की, FOI की। आप लोग भी साथ साथ लिखते रहेंगे। आज ये पहली क्लास है तो थोड़ा थ्योरेटिकल होगा, कुछ बैकग्राउंड हम तैयार करेंगे आज की क्लास में, जिससे कि आगे आने वाला जो क्लास होगा ना वो थोड़ा ज़्यादा न्यूमेरिकल आपके पास आ सकता है। आप कहेंगे सर थ्योरी इग्नोर करते हैं सीधे न्यूमेरिकल पे जाएं, ऐसा पॉसिबल नहीं है। कुछ टर्म्स होते हैं, कुछ वोकेबलरी होते हैं जो आपको सीखने होते हैं पहले, कुछ मीनिंग्स जानने होते हैं, तभी जाके आप न्यूमेरिकल्स सॉल्व कर पाएंगे और समझ पाएंगे। फर्स्ट टू चैप्टर्स मैंने इसलिए अभी स्टार्ट नहीं किया है क्योंकि first two, two chapters totally theory है, कभी खाली वक्त में उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। लेकिन थोड़ा सा एक इंटरेस्टिंग चैप्टर मैंने स्टार्ट किया आज, जो है आपका रिस्क एंड रिटर्न। कुछ बेसिक्स बातें जो आपसे मैं करता हूं, आप सुनते जाएंगे साथ साथ। देखिए, जब भी कोई आप इन्वेस्टमेंट करते हैं, FOI chapter 3 risk and return, जब भी आप कोई इन्वेस्टमेंट करते हैं तो पता है बच्चों उसका क्या मतलब होता है? बताता हूं मैं क्या मतलब होता है, अभी सुनते रहना आप। मान लीजिए कि आपने 1 लाख रुपया अर्न किया एक महीने में। इस 1 लाख के लिए आपके पास दो रास्ते थे, या तो आज इसको आप क्या कर लो, कंज्यूम कर लो, ठीक है जी, या इसको आप सेव कर लो। अगर आप आज कंज्यूम कर लेते हो 100% तो सेविंग आपकी होगी जीरो। अगर सेविंग करते हो 100% तो कंजम्पशन होगी जीरो। और दोनों में से कोई भी पॉसिबल नहीं है। 100% कंजम्पशन तो पॉसिबल भी है, लेकिन 100% सेविंग पॉसिबल नहीं है। है क्या बताइए, बोलिए। अगर हंड्रेड, 100% अगर सेव करेंगे तो आप सर्वाइव कैसे करेंगे? तो ये तो पॉसिबल नहीं है। जनरली क्या होता है कि इन बिटवीन बातें रहती है। अगर आपकी अच्छी खासी कमाई है, ठीक ठाक कमाई है, और आपने शुरुआती ज़िंदगी को आपने एंजॉय कर रखा है, काफ़ी सारे कंजम्पशंस आपने कर रखे हैं, घर वर खरीद रखा है, तो आपकी सेविंग्स अपने आप क्या होती है, बढ़ जाती है। मैं मान के चलता हूँ कि मान लो आपने 50% क्या किया, कंज्यूम किया, और 50% आपने सेव किया। जो आपने सेव किया वो भी कंजम्पशन है। कहोगे कैसी बातें कर रहे हो सर? यस, कंजम्पशन है, सेविंग भी कंजम्पशन होता है। कौन सा कंजम्पशन होता है? फ्यूचर कंजम्पशन। थोड़ा सा ये पेन मिस कर रहा है, ये ठीक होगा 2-4 दिन में, तब तक आपको इसको बियर करना पड़ेगा। ये फ्यूचर कंजम्पशन है।
मतलब साफ सी बात है कि अगर मैं सेविंग नहीं करता तो सारा का सारा पैसा आज क्या करता, कंज्यूम करता। और अगर आज मैं कंज्यूम नहीं किया हूँ, मैं सेव कर रहा हूँ, तो मैं उसको कब कंज्यूम करना चाहता हूँ, फ्यूचर में। आप आए दिन सुनते होंगे कि लोग फिलोसफी झाड़ते हैं, गीता का उपदेश देते हैं लोगों को कि भाई इतना बचा के क्या करोगे, छोटी सी ज़िंदगी खत्म हो जाएगी, सारे यहीं पड़े रह जाएंगे, क्या खर्च, क्या यूज़ कर पाओगे, तो खाओ पियो मौज करो, ऐसे बोलते हैं लोग। लेकिन छोटी ज़िंदगी भी है तो भी तो साठ सत्तर अस्सी साल की ज़िंदगी तो होती ही है ना, और हर रोज़ तो इनकम बराबर नहीं होते इंसान के। तो लोग फ्यूचर के लिए बचाना चाहते हैं। अगर अपने लिए नहीं बचाना चाहते हैं तो कम से कम इंडियन मेंटालिटी में लोग अपने बच्चों के लिए बचाना चाहते हैं, उसके बच्चे के लिए भी बचाना चाहते हैं, शादी ब्याह पढ़ाई लिखाई के लिए खर्च करना चाहते हैं। तो निश्चित रूप से आप आज अपने वर्तमान में जो कमाया है, एट प्रेजेंट कमाया, उसको बचा के आप फ्यूचर में यूज़ करना चाहते हो, उसी का नाम सेविंग किया गया है, उसको हम फ्यूचर कंजम्पशन भी कहते हैं। लेकिन जो फ्यूचर कंजम्पशन सेविंग होता है, सेविंग का भी दो तरीका होता है। एक तरीका तो है कि जितने पैसे आपने बचाए आप क्या करो, अपने तकिए के नीचे सेव कर लो, अपने ड्रॉअर में रख लो। अगर पचास हज़ार बचाए आपने तो पूरा का पूरा पचास हज़ार कहाँ रख लो, अपने ड्रॉअर में रख लो, फिर अगले साल भी ड्रॉअर में रख लो। ये बहुत ही बेवकूफ़ाना डिसीजन है, ऐसा नहीं करना चाहिए। पुराने ज़माने में ऐसे लोग करते थे, मटके में रखते थे, ज़मीन के अंदर रखते थे, कहीं कहीं छुपा के रखते थे। आजकल ये सही नहीं है। क्यों सही नहीं है? क्योंकि आजकल क्या होता है कि मनी को अगर आप सेव करते हैं तो आप कहीं क्या कर देते हैं, उसको कहीं लगा देते हैं, उसको कहीं उस पैसे को यूज़ कर देते हैं, किसी जगह आप उसको इन्वेस्ट कर देते हैं। हालांकि देखो मैं इन्वेस्टमेंट वर्ड तो लिखता हूँ, लेकिन बेसिकली ये इन्वेस्टमेंट है नहीं, क्योंकि इन्वेस्टमेंट जो होता है ना, ध्यान सुनना, इन्वेस्टमेंट भी दो तरह का होता है। एक होता है इन्वेस्टमेंट जो कि आप रियल सेक्टर में इन्वेस्टमेंट करते हैं, एक होता है फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट। समझ रहे बात को बच्चों? अगर रियल सेक्टर में पैसा आप लगाते हैं, जैसे घर, बिल्डिंग, जमीन, बिजनेस, फैक्ट्री ये बनाते हैं, तो रियल सेंस में ये इन्वेस्टमेंट होता है। फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट नहीं होता है, ये एक तरह से सेविंग होता है। लेकिन मैं इकोनॉमिक्स नहीं पढ़ा रहा हूँ, मैं एफएम पढ़ा रहा हूँ या एफवाई पढ़ा रहा हूँ, तो यहाँ पे मैं यहाँ पे इन्वेस्टमेंट वर्ड ही इस्तेमाल करूँगा। आप लोग सुन रहे हैं मेरी बात? सुन रहे हैं ना? यस सर। इन्वेस्टमेंट का लिटरल मीनिंग, इकोनॉमिक मीनिंग ये होता है कि जहां आप कैश लगाते हो फैक्ट्री में, बिल्डिंग में, ज़मीन में और रियल टर्म्स में, और बाद में आपको रिटर्न मिलता है। इन्वेस्टमेंट का मतलब ये होता है। लेकिन जब मैं एफएम या एफवाई या अकाउंटेंसी की बात करता हूँ तो वहाँ जो आप कैश सेविंग करते हैं, किसी कंपनी में जमा करते हैं, शेयर्स खरीदते हैं, डिवेंचर्स खरीदते हैं, सुन रहे बच्चों, तो इसको भी हम क्या कह सकते हैं, फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट कह सकते हैं।
यस सर तो जब भी कभी आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आप इस उम्मीद से करते हैं, मैं आप आगे अलग बात कर रहा हूँ, यहाँ पे फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट लिख रहा हूँ यहाँ पे। जब भी कभी आप फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट करते हैं तो इस उम्मीद से करते हैं कि आने वाले समय में या तो आपको क्या मिलेगा, इंटरेस्ट मिलेगा, या क्या मिलेगा, डिवेंच सॉरी डिविडेंड मिलेगा, कुछ ना कुछ तो इनकम चाहिए ना आपको, या आपको इनकम मिलेगा। ये तीन वर्ड मैंने क्यों लिखा? क्योंकि इंटरेस्ट मिलता है किस पे, सिक्योरिटीज पे, डिविडेंड किस पे, शेयर्स पे, इनकम किस पे, म्यूचुअल फंड पे। आपने नाम सुन रखा होगा। कौन सा इन्वेस्टमेंट परचेज करते हैं उसके हिसाब से आपको रिटर्न मिलता है। लेकिन अभी रिटर्न के टाइप्स की मुझे बात नहीं करनी, मुझे एक बात करनी है रिटर्न। क्या बात करनी मुझे? रिटर्न की बात करनी है। आप कुछ ना कुछ रिटर्न उम्मीद करते हैं, चाहे इंटरेस्ट के रिटर्न हो, डिविडेंड रिटर्न हो, इनकम रिटर्न हो। तो मैं, मुझे अभी ये एफएम की बात नहीं है कि मुझे अलग अलग तरीके का रिटर्न सिखाना होगा, मुझे एफओआई में सिर्फ रिटर्न की बात करनी, कॉमन रिटर्न की बात करनी है। तो मैं इतना देर से आपके सामने डिस्कस करके दो तीन बातें आपको सिखाई है कि आप आज जो कमाते हैं उसको सेव करते हैं। सेव, सेविंग का मतलब फ्यूचर कंजम्पशन होता है और is a kind of financial investment होता है। और जब फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आप कुछ सोच समझ करते हैं कि मुझे रिटर्न मिलेगा। ठीक है जी, तो एक तरह से एक वर्ड आपके सामने आ गया रिटर्न। लेकिन जितना रिटर्न आप सोच करके करते हैं उतना रिटर्न आपको मिलता नहीं है। हो सकता है एक्चुअल में रिटर्न आपको ज़्यादा मिल जाए और रिटर्न कम मिल जाए। इस प्रकार रिटर्न के साथ दो टर्म्स जुड़ा हुआ है। एक जुड़ा हुआ है एक्सपेक्टेड रिटर्न, मानते हो बच्चों, जुड़ा हुआ है ना, और दूसरा जुड़ा हुआ क्या है, एक्चुअल रिटर्न। आप मुझे बताइए कि आप इन्वेस्टमेंट क्या देखकर करते हैं, एक्सपेक्टेड रिटर्न या एक्चुअल रिटर्न? एक्सपेक्टेड रिटर्न देख के आप इन्वेस्टमेंट करते हैं, एक्सपेक्टेड रिटर्न देख के इन्वेस्टमेंट करते हैं। लेकिन कुछ महीने या साल के बाद जब आपके हाथ में रिटर्न आता है तो वो क्या कहलाता है, एक्चुअल रिटर्न। क्या मानते हैं, एक्चुअल रिटर्न ज़्यादा होता है कम होता है? कम भी हो सकता है और ज़्यादा भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है। बराबर होने का चांस तो बहुत कम ही है, इतना ज़्यादा एक्यूरेट नहीं होता है मार्केट कभी भी। आपके लिए कौन सा ज़्यादा खुशी वाला सिचुएशन है, कहाँ ज़्यादा खुश होंगे आप? जब एक्चुअल रिटर्न क्या हो, एक्सपेक्टेड रिटर्न से, एक्सपेक्टेड रिटर्न से ज़्यादा हो। और नाराज़ कहाँ होंगे आप यहाँ पे। लेकिन आपकी खुशी और गम से कोई फर्क नहीं पड़ता है, मार्केट अपने तरीके से बिहेव करता है। तो मार्केट की जो बिहेवियर है ना, इसी बिहेवियर को हम क्या बोलते हैं, रिस्क।
क्या बोलते हैं इसको? रिस्क। अगर आपका रिटर्न कम हो गया, एक्चुअल रिटर्न कम हो गया, तो समझ लो आप क्या बियर कर रहे हो, रिस्क बियर कर रहे हो। आप देख लो आज का सिचुएशन देख लो, पेंडेमिक सिचुएशन में शेयर मार्केट में जो इनसे पहले पैसा लगा रखा होगा उसकी आज क्या सिचुएशन रही होगी, रिटर्न माइनस या प्लस? ऑफकोर्स माइनस में जा रहा होगा, ऑफकोर्स जा रहा होगा। यहाँ तो किसी का जो सिक्योरिटी जो तो सुरक्षित ही नहीं है, वो तो सेव नहीं है, शेयर्स कहाँ से किसी का सुरक्षित हो सकता है? तो यहाँ काफ़ी हाईली सिचुएशंस, काफ़ी हाईली रिस्क की सिचुएशंस है। तो अल्टीमेटली दो वर्ड आपके सामने आ गए, एक आ गया रिस्क, रिस्क लोगे तो उसके साथ अटैच्ड क्या वर्ड आ गया, रिटर्न। इसलिए इस चैप्टर का नाम क्या रखा गया है, रिस्क एंड रिटर्न। आप सुने होंगे नो रिस्क नो गेन, तो वही बात यहाँ पे, जब भी कभी आप कोई इन्वेस्टमेंट करते हो तो आप उस रिस्क के लिए तैयार हो और तब जाके आपको रिटर्न भी मिलता है। मान गए जी बच्चों, पक्की बात? बोलो ना। मैं नाम, ये तो सिर्फ एक बच्चों ने यस सर बोला, और बताइए और बच्चे सब क्यों नहीं बोल रहे? यस सर, चलिए और सब भी दो बच्चों ने बोला है, कुछ बच्चे और भी सुन ही रहे होंगे सभी। यहाँ पे मैसेज का सिस्टम है तो आप मैसेज मुझे कर सकते हैं, लेकिन एनीवे तो ये रिस्क एंड रिटर्न की बात हुई। अब बात यह आती है कि सर क्या रिस्क भी हर जगह सेम होता है और रिटर्न भी हर जगह सेम होता है? नहीं, ये भी अल्टीमेटली डिपेंड करता है इंस्ट्रूमेंट पे। इंस्ट्रूमेंट का मतलब ये होता है कि कैसा इंस्ट्रूमेंट आप परचेज करते हैं। एक इंस्ट्रूमेंट होता है शेयर्स, दूसरा इंस्ट्रूमेंट होता है आपको क्या, सिक्योरिटीज को डिबेंचर्स बोलते हैं या लोन्स बोलते हैं। सुना कि नहीं सुना है? कौन नहीं सुना होगा बताइए, थर्ड ईयर में कौन नहीं सुना होगा ये चीज़? मैं शेयर्स की बात कर रहा हूँ, देखो अभी यहाँ पे मैं शेयर्स मतलब इक्विटी शेयर्स की बात कर रहा हूँ, जहाँ पे डिविडेंड फिक्स नहीं होते हैं। प्रेफरेंस की बात नहीं कर रहा हूँ क्योंकि प्रेफरेंस पे डिविडेंड क्या होते हैं, फिक्स होते हैं। तो आप खुद देख लिए बच्चों, अगर आप शेयर्स में पैसा लगाएंगे तो यहाँ रिस्क क्या होगा, मोर रिस्क होगा, और यहाँ पे क्या होगा, लेस रिस्क होगा। अगर मोर रिस्क है तो इक्विटी में रिटर्न भी ज़्यादा होने के चांसेस होते हैं। मैं रिटर्न होने के चांसेस बोल रहा हूँ, ये नहीं बोल रहा हूँ कि रिटर्न ज़्यादा होगा ही होगा, चांसेस होते हैं। डिबेंचर में लेस रिस्क है तो लेस रिटर्न भी क्या है, लेस रिटर्न भी है। डिबेंचर भी, सिक्योरिटी भी दो तरह के होते हैं, एक होते हैं गवर्नमेंट सिक्योरिटी, दूसरे होते हैं अदर्स। सुन रहे जी बच्चों, गवर्नमेंट सिक्योरिटी में लीस्ट रिस्क होता है, बात समझ रहे हैं? और यहाँ पे थोड़ा सा रिस्क तो होता है। जैसे आज किसी का पैसा गवर्नमेंट के पास पड़ा हुआ है तो गवर्नमेंट से पैसा लेना, उससे इंटरेस्ट लेना बड़ा आसान होता है, ले ही लेते हैं। गवर्नमेंट के खिलाफ अगर केस भी कर दोगे तो गवर्नमेंट जनरली हारती ही हारती है, पब्लिक ही जीतती है। लेकिन अगर अदर, अदर किसी कंपनी में पैसा लगा रखा आपने तो वहाँ पे थोड़ा सा डूबने का चांस होता है, रिस्क थोड़ा ज़्यादा होता है। मानते हो बात को? शेयर्स तो कहीं का भी परचेज को तो ज़्यादा रिस्क होता है। ये ज़्यादा रिस्क या ज़्यादा return, of course risk and return में ट्रेड ऑफ होता है। ट्रेड ऑफ समझते हो ना? ट्रेड ऑफ मतलब ये हुआ कि risk and return is what, inversely related. Inversely related मतलब एक दूसरे के साथ इनडायरेक्टली रिलेशन उसका है, अगर एक ज़्यादा हुआ तो दूसरा कम हो सकता है। तो ये रिस्क एंड रिटर्न की बातें, बेसिक्स बातें मैंने आपसे करी है। आपके पास आज बुक नहीं है कोई बात नहीं, अगली क्लास तक जब भी आप कभी ये क्लास कंफर्म हो जाएगा तो मैं आपको बुक भी शेयर करूंगा, तो आपके पास पीडीएफ रहेगा, तो फिर आपको ज़्यादा आसानी से समझ में आएगी बातें। देखिए अभी मैं कुछ देर बुक से डिस्कस करूंगा क्या क्या बुक की थ्योरी और बोलती है, जो मैं हो सकता है मैंने ज़्यादा ही बता दिया, हो सकता है मैंने कुछ कम बताया हो, तो इसको बुक से कंफर्म करूंगा। लेकिन रिटर्न या रिस्क हो, चाहे रिटर्न हो या रिस्क हो, ये थ्योरेटिकल बातें तो हम करेंगे ही करेंगे, इसका कैलकुलेशन भी होगा। जब कैलकुलेशन इसका होगा तो वही आपका न्यूमेरिकल्स होगा, वही आपके एग्जाम में आएगा। तो क्या मतलब सर रिस्क का कैलकुलेशन होगा? ऑफ कोर्स होगा। रिटर्न का भी कैलकुलेशन होगा? ऑफ कोर्स होगा। यही ज़्यादातर पोर्शन चैप्टर में होगा, calculate the risk and calculate the returns, ये सब बातें होगी। लेकिन आइए देखिए स्टार्टिंग में क्या बातें मैंने आपसे करी डिस्कस और क्या आपको यहाँ दिख रहा है। एक थर्टी सेकेंड पेज है जो आपके सामने मैं अभी ला नहीं पा रहा हूँ क्योंकि वो बहुत पीछे है, अगर मैं उसको लाने जाऊँगा तो सीक्वेंस मेरा चेंज हो जाएगा। तो आप यही रखिए थर्टी थ्री पेज में देखता हूँ यहाँ पे क्या क्या चीज़ कह रही है। थोड़ी बेसिक्स बातें बताता हूँ, उसके बाद मैं आगे बढ़ूंगा। ये सबसे पहले बोल रहा हूँ आपको, investment is employment of fund for getting revenue return और कैपिटल रिटर्न इन फ्यूचर। आप मानते हैं इस बात को? मैं बता चुका हूँ आपको ना, मैं एग्जांपल देता हूँ, देखिए फिर से। जब भी कभी आप इन्वेस्टमेंट करते हैं, आप मान लीजिए कोई सपोज कीजिए शेयर परचेज करते हैं, सौ रुपये का शेयर आपने परचेज किया, अगर ये शेयर दो साल बाद मान लो एक सौ पचास रुपये का हो गया, ध्यान देना, तो पचास रुपया जो आपने कमाया है ना, ये पता है कौन सी गेन है? ये ये कैपिटल गेन है। क्या आपने सुन रखा है इसके बारे में? अगर एक शेयर आपने सौ रुपये परचेज किया, दो साल बाद ये एक सौ पचास का हो गया, तो पचास रुपये कौन सी गेन आपकी है? कैपिटल गेन है। लेकिन अगर सौ रुपया पे आपको दस परसेंट डिविडेंड मिलता है, ईयर वन में मिलता है दस रुपया, ईयर टू में मिलता है दस रुपया, तो ये टेन रुपीज़ की जो डिविडेंड आपको मिली, ये कौन सा रिटर्न है? ये रेवेन्यू रिटर्न है।
रेवेन्यू रिटर्न है। तो जब भी कभी आप इन्वेस्टमेंट करते हैं, दो तरह के रिटर्न्स आप उम्मीद करते हैं, एक तो कैपिटल गेन और दूसरा रेवेन्यू रिटर्न। आप अगर शेयर के तरीके से नहीं समझ पा रहे हैं तो आप अपने घर के तरीके से भी समझो। मान लो कोई घर परचेज करते हैं आप, तो क्या चाहते हैं आप? घर परचेज करें, पचास लाख की मैंने घर परचेज करी है, अब उसको मैं किराए पे लगा दूंगा, मुझे हर महीने बीस हज़ार रुपये किराया आएगा। तो ये हर महीने जो बीस हज़ार रुपये किराया आ रहा है आपको, ये कौन सी रिटर्न बता सकते हैं बच्चों? बोलो जल्दी से, बोलो ना। आई एम एक्सट्रीमली सॉरी, ये रेवेन्यू रिटर्न हुआ है क्योंकि मंथली इनकम आपको मिल रहा है ना, तो रेवेन्यू हुआ है। लेकिन पचास लाख का घर अगर दस लाख दस साल बाद उसको बेच दिया आपने और ये मान लो वन करोड़ का हो गया, समझ रहे हो? तो इन बिटवीन जो पचास लाख की आपकी गेन हुई है, ये गेन क्या कहलाएगी? ये गेन कहलाएगी कैपिटल गेन। मानते हैं बच्चों? यस सर। तो जब भी कभी आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो इन्वेस्टमेंट के साथ दो तरह के इनकम अटैच होते हैं। आप चाहो तो थोड़े थोड़े वर्ड में लिखते जाओ। एक क्या इनकम होता है? कैपिटल गेन, और दूसरी इनकम क्या होती है? रेवेन्यू गेन। आप सुन रहे हैं बच्चे? पक्की बात? मैं इतना बोलता हूं लेकिन आप क्या यस नो भी नहीं बोल सकते? ये यस सर, ये कैपिटल गेन रेवेन्यू गेन। लेकिन जब कैपिटल गेन है तो वहां कैपिटल लॉस भी हो सकता है, रेवेन्यू गेन तो वहां रेवेन्यू लॉस भी हो सकता है। देखिए हर बुक की अपनी स्टार्टिंग होती है। अगर आप वनीता त्रिपाठी की बात करो तो उसकी स्टार्टिंग डिफरेंट है। उसके स्टार्टिंग में जाओगे तो उन्होंने ज्योमेट्रिक मीन सब शुरू में निकाल रखा है, इसलिए जिस बुक से मैं पढ़ा रहा हूँ उसके हिसाब से मैं पढ़ा रहा हूँ। और मैंने आपको प्रॉमिस किया कि ये जो बुक है ना बिल्कुल मोर अप्रोप्रिएट टुवर्ड्स what आपके सिलेबस है। वो सारे नए नए बुक्स है, ये बहुत सालों से ये बुक चल रहा है। मैंने दोनों बुक को टोटली कंपेयर कर रखा है, तो मैंने फिर आपके लिए बुक चूज किया है। ये तो बात होगी यहाँ की बात। आगे है कि the two most important variable affecting the investment selections are the risk and return. Investment करने के लिए, इन्वेस्टमेंट करने के लिए आपको मैंने कुछ देर पहले बोला था कि जब भी कभी ये classes ऑफ हो जाए, कि मैं यहाँ देख रहा हूँ कि टाइम थोड़ा कम बच गया है, सिर्फ नाइन मिनट टाइम बच गया है, तो आप फिर दोबारा से ज्वाइन कर लेना, एक क्लास कंटिन्यू रहेगा ये, ठीक है बच्चे? या मैं बोलूँगा कुछ देर बाद में बोलूँगा आपको। जब भी कभी आप इन्वेस्टमेंट्स करेंगे तो इन्वेस्टमेंट के साथ अटैच होता है रिस्क एंड रिटर्न। ये बात आपसे हो चुकी है, ये बुक के लिए मैंने रिपीट किया था, यहाँ पर कोई बात नहीं है। Concepts of return and risk मैं आपसे भी बोल चुका हूँ। Concepts and return and risk मैंने आपको बोल दिया है। रिटर्न को निकालने के लिए अगर कैलकुलेशन करेंगे तो एक कैलकुलेशन आपके सामने शुरुआत में ही आ रहा है, उसको बोलते हैं holding period rate of return. अब मैं आपको कह रहा हूं कि इसको जरूर लिखिए, इसको आप इग्नोर नहीं कर सकते। Holding period rate of return, इसको शॉर्ट में बोलते हैं एच पी आर आर। ये कैलकुलेशन आपको सिखाएंगे अभी। रिटर्न की थ्योरेटिकल बातें तो आपसे कर ली है और आपका इसका न्यूमेरिकल बात करेंगे। तो मैंने बुक से कंफर्म किया, सब कुछ वही बात है, expected return and realised return की ये बात कर रहा है। फिर भी मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा जब मैं पढ़ा दूं उसके बाद आप बुक पलटेंगे, एक बार गो थ्रू करेंगे, फटाफट फास्ट फास्ट गो थ्रू करते जाएंगे। जिन बातों को मैं इंपॉर्टेंट कहूँगा उसको तो बड़ी आराम से पढ़ेंगे, जिनको मैं कहूँगा गो थ्रू करना है एक बार देखते चले जाएंगे बस। ठीक है जी, तो आइए मैं आपको आज की क्लास में यही holding period rate of return निकालना सिखाता हूँ। देखिए क्या होता है ये, इसको आप डिनोट कर सकते हैं के से। किससे डिनोट कर सकते हैं बच्चे? के से। के इक्वल टू लिखिए आप P one minus P naught plus D one divide by P naught. लिख लिया आपने? अब देखिए मैं समझाता हूं क्या कहानी है। मैंने कुछ देर पहले आपसे कहा था कि अगर सौ रुपये का शेयर आपने परचेज किया है और वो एक साल बाद मान लो एक सौ पचास रुपये का हो जाता है, तो पचास रुपया क्या आपका कैपिटल गेन है? कहा था नहीं कहा था? बोलो जल्दी से। कहा था सर। ये सौ रुपये को क्या बोल सकते हैं हम? पी नॉट। पी नॉट मतलब आज की प्राइस, जिस प्राइस पर हमने परचेज किया है। और ये एक सौ पचास को क्या बोल सकते हैं हम? पी वन। पी वन मतलब जो एक साल बाद की प्राइस होगी। तो यही जो P one minus P naught आया है, यही क्या आया? यही आया आपका कैपिटल गेन। तो देखते हो फॉर्मूला में सबसे पहले क्या लिखा हुआ है? लिखा हुआ है, मैं इसको दोबारा से लिखता हूँ, ये कैपिटल गेन है। अब प्लस है डी वन, डी वन तो आप जानते हैं क्या है? Dividend to be earn, dividend actual dividend नहीं, एक्सपेक्टेड डिविडेंड होता डी वन, तो डी वन। और पी वन क्या है? पी नॉट क्या है? बेस प्राइस। पी नॉट आपका है base price, <coughs> sorry base price. <coughs> आप ये बताइए, कभी भी अगर आप इनकम निकालना चाहते हो, किसी भी एसेट्स पे रिटर्न निकालना चाहते हो, तो उसके बेसिक प्राइस पे निकालोगे ना? मानते नहीं मानते आपको? जैसे देखिए, मान लो कि आपने एक साल बाद आपका एक शेयर सौ रुपये का एक सौ पचास का हो गया, पचास रुपये आपका कैपिटल गेन हुआ। लेकिन मान लीजिए कि वन ईयर में आपको दस रुपये का डिविडेंड भी मिलने का चांसेस है, मिलेगा डिविडेंड, तो अल्टीमेटली कैपिटल गेन यहाँ पे क्या हुआ? पचास रुपये का। डिविडेंड कितना मिलेगा? दस रुपये का। साठ रुपये का आपको रिटर्न मिला है। लेकिन ये रिटर्न के लिए बेसिक इन्वेस्टमेंट आपकी क्या थी? बोलो जल्दी बोलो, क्या थी basic investment? Hundred rupees investment थी। हंड्रेड रुपीज़ पे ही हम रिटर्न निकालेंगे। तो बच्चों बताइए क्या हो गया आपका? साठ रुपये का रिटर्न आया सौ रुपये पे। अगर परसेंटेज में मल्टीप्लाई किया जाए तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो तो आपने सिक्सटी परसेंट गेन किया, अर्न किया। <coughs> मान गए बच्चे? जल्दी बोलो जी।
हाँ जी सर, लिखा आपने इसको? बच्चे क्या करते हैं ना, मैं ज़्यादातर classes में जो मैं क्या देखता हूँ कि बच्चे सुनते हैं, वो लिखते नहीं हैं, और मैं कमांड भी नहीं दे सकता हूँ बच्चों में, दिखता तो हूँ नहीं, इसमें कैसे कमांड दे सकता हूँ? ये गलत बात है, कुछ कुछ बातें आपको नोट बना के लिखते रहना चाहिए। और कोई भी आपको अभी अनुमान ड्रॉ नहीं करना चाहिए ये चैप्टर ऐसा है कि ऐसा है। अभी धीरे धीरे लोहा गर्म होगा। मेरी आदत है जब मैं पढ़ाता हूँ तो स्टार्टिंग में बहुत ही बेसिक्स बातें करता हूँ, जिससे कि बच्चों का अटेंशन अपनी तरफ ड्रॉ कर सकूँ, ठीक है ना। एक बार अगर आप बेसिक्स बातें समझ जाएंगे तो फिर आगे देखना ऐसी ऐसी बातें होंगी जो आपने कभी सुन भी नहीं रखा होगा, बहुत शेयर मार्केट बारे बातें होगी और काफ़ी सारी जानकारी आपको मिलेगी, ठीक है। मैं ये भी नहीं कह सकता हूँ आपको कि आपने कॉलेज में भी सुन रखा होगा। <coughs> ठीक है बच्चों, अब मैं एक, एक काम कहता हूँ, मेरी classes को यहाँ पे पाँच मिनट बच गए हैं, तो मैं इस क्लास को यहीं पे छोड़ देता हूँ, ठीक है, और दूसरी मीटिंग स्टार्ट करता हूँ, क्योंकि मैं अब क्वेश्चंस कराऊंगा ना तो अच्छा है कि दूसरी मीटिंग में स्टार्ट करूँ, ठीक है बच्चों। तो मैंने अभी तक आपको होल्डिंग पीरियड रेट रिटर्न जो बताया है एच पी आर आर, इसमें आपको सिर्फ ये ध्यान रखना है, इसमें एक ईयर दो ईयर से फर्क नहीं पड़ता, जो आपका होल्डिंग पीरियड है, जितना टाइम तक आपने किसी भी इंस्ट्रूमेंट को होल्ड किया है उसके प्राइस में डिफरेंस है प्लस रेवेन्यू जो उसमें कमाया आपने। चलिए इस पर एक सवाल करते हैं, फिर आपको समझ में आएगा। देखिए सवाल आपको भी दिखाता हूँ, देखिए ये सवाल है आपका पेज नंबर थर्टी थ्री पे, थ्री पॉइंट वन इलस्ट्रेशन, देखिए आप भी दिख रहा है सवाल? यस सर, <clears throat> बहुत ही आसान है, फिर भी देखिए इसको सवाल को। Grow More Limited is evaluating the rate of return of two of its assets. दो एसेट्स उसके पास है, उनका रिटर्न वो इवेल्युएट करना चाह रहा है। Asset one, asset two. Asset one was purchased a year ago for rupees four lakh and since then it has generated cash inflow of sixteen thousand. जब आपने कैश इनफ्लो जनरेट किया, इसका मतलब ये रेवेन्यू रिटर्न हो, रिटर्न हो गया उसके ऊपर। Presently it can be sold for a price of rupees four lakh thirty thousand. तो समझ गए ना, पी नॉट क्या हुआ यहाँ पे फोर लाख, पी वन क्या हुआ फोर लाख थर्टी थाउजेंड और रेवेन्यू रिटर्न क्या हुआ सिक्सटीन थाउजेंड। तो कितना आसान हो गया बच्चे, मानते हो नहीं मानते हो? क्या मुझे करके भी दिखाना चाहिए इसको? बिल्कुल नहीं करके दिखाना चाहिए। ये मैंने आपको करके दिखा रखा है। इसमें देखिए आपका जो एसेट है उसकी आज की वैल्यू कितनी है, फोर लाख थर्टी थाउजेंड, और जब परचेज किया तब कितने की वैल्यू थी, फोर लाख की। डिफरेंस कितना हुआ थर्टी थाउजेंड की। ये हो गया इसका प्राइस चेंजेस, मतलब कैपिटल गेन। और रेवेन्यू टर्म्स में क्या कमाया आपने, सिक्सटीन थाउजेंड। और जो बेसिक प्राइस था क्या था उसका, बेसिक प्राइस था उसका फोर लाख तो अल्टीमेटली आपकी रिटर्न क्या हो गई? 11.5 परसेंट। अगर एसेट टू की बात करो तो वो 12.5 परसेंट। तो अगर एच पी आर आर के हिसाब से देखा जाए तो 12.5 परसेंट जहाँ पे रिटर्न ज़्यादा है वो एसेट आपके लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अब आप कहोगे सर क्या इतना आसान होता है फॉर्मूला, इतने आसान होते हैं क्वेश्चंस? तो मैंने पहले क्या कहा था कि कोई भी कंक्लूजन आपको ड्रॉ अभी नहीं करना है। तो H P R R R निकालने के लिए आपने क्या किया, आपने देखा है सिर्फ टोटल रिटर्न, और टोटल रिटर्न में आपने क्या ध्यान रखा, प्राइस चेंजेस, पहले तो रेवेन्यू इनकम और प्लस क्या, प्राइस चेंजेस, ये दो चीज आपने देखा है तो आपने क्या निकाल लिया, टोटल रिटर्न निकाल लिया। और टोटल रिटर्न को बेस प्राइस से मल्टीप्लाई कर, डिवाइड कर दिए तो आपको एच पी आर आर आ गया। यस सर। अब आता है, <clears throat> मैंने कुछ देर पहले कहा था कि आप जो इन्वेस्टमेंट करोगे वो अल्टीमेटली किस बेसिस पे करोगे, एक्चुअल रिटर्न या एक्सपेक्टेड रिटर्न? बोलो जी बच्चे, किस बेसिस पे करोगे? एक होता है रियलाइज्ड रिटर्न, एक होता है एक्सपेक्टेड रिटर्न। आप जो इन्वेस्टमेंट करोगे वो ऑफ कोर्स किसके ऊपर करोगे, एक्सपेक्टेड रिटर्न के ऊपर करोगे। तो अब मैं आपको सिखाता हूं एक्सपेक्टेड रिटर्न what, उसका कैलकुलेशन कैसे कैलकुलेशन होगा। आइए जी बच्चों देखते हैं। आपने छोटे classes से ही आपने बहुत जगह से मीन सीखा होगा, आपने एवरेज निकालना, या उसको मीन भी कह सकते हैं आप। सिंपल मीन भी निकालते हैं आप, वेटेड एवरेज भी निकालते हैं आप, वेटेड एवरेज मीन ये भी निकालते हैं। तो ये सब कोई बड़ी बात नहीं है। यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, हमारे पास बहुत सारे रिटर्न्स होंगे, उस रिटर्न्स का हम क्या करेंगे, एवरेज निकालेंगे। जैसे देखिए मैं एक सवाल के थ्रू सिखाता हूँ आपको। देखिए यहाँ पे देखिए जी बच्चों, आपके सामने बुक दिख रहा है? यस सर। इसको समझिए, मैं अभी कैलकुलेशन सिखा रहा हूँ कि इसका आपको एक्सपेक्टेड रिटर्न का।
और बेहद ही आसान है, बस मुझे थोड़ा थोड़ा सा थ्योरेटिकली डिस्कस करना है। ये डिफरेंट डिफरेंट आपको एक्सपेक्टेड रिटर्न्स दे रखे हैं और साइड बाय साइड उस रिटर्न्स की प्रोबेबिलिटी दे रखी है। थोड़ी सी मैथमेटिक्स आप जानते होंगे कि प्रोबेबिलिटी का जो सम होता है वो क्या होता है, वन होता है। पता है आपको ये चीज़? यस यस। तो point five, point one zero, point six zero, point one zero, point zero five, ये आपकी प्रोबेबिलिटीज़ है, ये आपका रिटर्न्स है। अगर रिटर्न्स को प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कर दो और फिर उसका समेशन निकाल लो, आप जानते हैं ना मीन क्या होता है, एक्स बार या जो भी निकालो क्या होता है, summation of X I into P I divide by what, summation of P I. तो यहाँ पे मैं divide by summation of P I नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि प्रोबेबिलिटी का समेशन जो होता है वो क्या होता है, वन ही होता है। तो नीचे से कुछ लिखना तो जरूरत है नहीं। बात समझ लो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ भाई, एक बार फिर से लिखता हूँ। एक्स बार की फॉर्मूला कितना सिंपल है, देखो X summation of X I into P I, ये पी आई है, divide by summation of P I, P I मतलब प्रोबेबिलिटी। अब समेशन ऑफ पी आई आप जानते हैं क्या होता है, प्रोबेबिलिटी का समेशन हमेशा क्या होता है, वन होता है, होता है ना बच्चे। तो अल्टीमेटली इस केस में एक्स बार क्या होगा आपका, summation X I into P I, यही प्रोबेबिलिटी, यही आपका एक्स बार एवरेज होगा। फिर से देखिए बुक पे एक बार आपको, तो आपने क्या किया, इन सारे को मल्टीप्लाई कर दिया। देखिए यहाँ पे ट्वेंटी मल्टीप्लाई पॉइंट फाइव। देखो जी बच्चों, आप कोई अलेवन ट्वेल्थ क्लास में होते तो इसको हम करके भी दिखाते हैं आपको। जब करके दिखाने वाली बात आएगी तो मैं पीछे नहीं हटूंगा, सारा कुछ करके दिखाऊंगा। लेकिन ये सब तो एक गाइडलाइन देने वाली बात है कि मैं बता दूं कि ये है क्या चीज़ बेसिकली, इतना ही काफ़ी है इसमें। ठीक है सर। तो 20 मल्टीप्लाई point one five, twenty one multiply point one zero and so on. अगर इन सबको मल्टीप्लाई किया और बाद में समेशन किया, ये समेशन मिला मुझे, तो इस समेशन को क्या बोलेंगे हम, एक्स बार। यहाँ क्या बोल रहा है, आर बार। आर बार क्यों बोल रहा है बच्चे बताओ, क्योंकि ये रिटर्न की बात कर रहा है। तो आपने देखा क्या कि हमने प्रोबेबिलिटी के हेल्प से रिटर्न निकाला है, और ये एब्सोल्युटली एलेवेंथ क्लास की स्टैटिस्टिक्स है जो कॉमर्स के बच्चे पढ़ते हैं, और कुछ भी नहीं है। अगर मैं शुरू में ये कह के छोड़ देता कि बच्चे आपको प्रोबेबिलिटी को वेट मान करके एक एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालना है, तो वही काफ़ी था बोलने के लिए। लेकिन फिर भी मुझे कुछ बातें और भी सिखानी होती है, इसलिए मैं करता हूँ ये बातें। देखिए ये जो रिटर्न आपने निकाला है ना, ये डिस्क्रीट रिटर्न है। क्यों डिस्क्रीट रिटर्न इसको बोलते हैं, मैं समझाता हूँ आपको डिस्क्रीट रिटर्न क्यों बोलते हैं। इसलिए बोलते हैं डिस्क्रीट रिटर्न क्योंकि यहाँ पे आपने एक सर्टन प्रोबेबिलिटी लिया है।
आप दो बच्चे मुझे दिख रहे हैं यहाँ पे, कौन कौन? राधा एंड हीर। सुन रहे मेरी बातों को? यस सर। तो मैंने क्या कहा कि यहाँ पे प्रोबेबिलिटी पॉइंट वन फाइव है, point one zero, point six zero, point one zero, point zero five, दिख रहा है ना? और एक्स आई वी रिटर्न भी आपका twenty, twenty one, twenty two, twenty three and twenty four है। तो मुझे ये बताइए कि क्या एक्सपेक्टेड रिटर्न इतने ही हो सकते हैं? क्या प्रोबेबिलिटी इतने ही हो सकते हैं? नहीं सर, इन्फिनाइट रिटर्न हो सकता है, इन्फिनाइट प्रोबेबिलिटी भी हो सकता है। तो अगर मैं इन्फिनाइट रिटर्न और इन्फिनाइट प्रोबेबिलिटी की बात करता हूं तो वो कॉन्सेप्ट होता है कंटिन्यूअस प्रोबेबिलिटी। मैं यहाँ दिखाता हूँ, यहाँ मेरे साथ यहाँ पे पढ़ना, क्या कहलाता है? कंटिन्यूअस। आपको हाईलाइट हो रहा होगा, देखिए मेरे कर्सर साथ साथ देखिए, in a continuous distribution the probabilities are measured in terms of area under the normal curve. अब ये नॉर्मल कर्व की बात मत करो आप, बस ये समझ लो कंटिन्यूअस में क्या होता है, infinite probabilities and infinite returns होते हैं। हम ये नहीं कह सकते हैं कि इतने ही पांच ही रिटर्न्स होंगे या पांच ही प्रोबेबिलिटीज होंगे। लेकिन जब हम प्रोबेबिलिटीज को लिमिट कर देते हैं, सॉरी, जब हम रिटर्न्स को लिमिट कर देते हैं और प्रोबेबिलिटी को लिमिट कर देते हैं कि रिटर्न्स भी इतने ही होंगे, प्रोबेबिलिटी भी इतने ही होंगे, तो उसको बोलते हैं डिस्क्रीट रिटर्न। उसको क्या बोलते हैं? डिस्क्रीट डिस्ट्रीब्यूशन। देखिए यहाँ पे present a probability distribution of return, it gives the probability for the occurrence of each one of five value of return. This type of probability distribution of return is called discrete distribution. आप कुछ मत कीजिए, एक सिंपल सिंपल शब्द ये वर्ड आप अलग अलग लिखते जाइए, discrete distribution and continuous distribution, और कोई बात नहीं है। ऐसा मत समझना कि ये सब एग्जैक्टली एग्जाम में आने वाला है, लेकिन ये टर्म्स कहीं पे भी अभी आने वाले समय में यूज होने वाला है। तो discrete distribution and continuous distribution. Discrete distribution तो मैंने सिखाई दिया है। कंट्रीब्यूशन डिस्ट्रीब्यूशन में क्या होता है कि आपको नॉर्मल कर्व बनाने पड़ते हैं। अभी मैंने कर्व सिखाया नहीं, कर्व बनाने पड़ते हैं, देखना इस तरह कुछ कर्व बनेगा, इस तरह का कर्व बनता है ना, और उसके अंदर का जो एरिया होता है ना उसको बोलते हैं हम क्या, रिटर्न्स बोलते हैं। लेकिन अभी मैं आपको बनाने के लिए नहीं बोलता हूँ, आगे आएगा। ठीक है सर। तो मैंने आपको अभी तक एच पी आर आर सिखा दिया, उसके बाद expected value of return probability के हेल्प से निकालना सिखा दिया, डिस्क्रीट एंड कंटिन्यूस का मीनिंग सिखा दिया, और आपके सामने अब दिख रहा होगा कि आपके पास जो टॉपिक आ रहा है वो आ रहा है क्या, देखो क्या दिख रहा है बताओ, रिस्क आ रहा है। तो रिस्क मैं स्टार्ट करूं उससे पहले मुझे कंफर्मेशन चाहिए कि मैंने आपको क्या क्या सिखाया। सर आपने एफ ओ आई का इंट्रोडक्शन दिया, उसमें आपने रिटर्न रिस्क का मतलब बताया, रिटर्न का मतलब बताया, रिटर्न में भी दो बातें आपने करी कि भाई कैपिटल गेन भी हो सकता है, रेवेन्यू गेन भी हो सकता है। इसको निकालने के लिए आपने एच पी आर आर सिखाया, और उसके बाद आपने फिर रिटर्न के लिए एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालना सिखाया, ई आर, किसके हेल्प से, प्रोबेबिलिटी के हेल्प से। फिर आपने क्या सिखाया कि डिस्क्रीट डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है और नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है। सर इतनी बातें सिखाने के बाद अब आप जा सकते हो कि क्या सिखाने के लिए, रिस्क सिखाने के लिए। मैं क्यों ना रिस्क स्टार्ट करूं, आइए बच्चों रिस्क स्टार्ट करते हैं। और रिस्क ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, रिटर्न ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं था। रिस्क में ही कॉम्प्लिकेसीज है, रिस्क ही मुझे सिखाना है आपको।
देखिए जी बच्चों, लिखिए टॉपिक रिस्क। रिस्क के बातें में कुछ बातें तो आपसे मैं कर चुका हूँ, रिस्क होता क्या चीज़ है, लेकिन यहाँ समय आ गया कि रिस्क को बताने का कि कितने टाइप ऑफ रिस्क हो सकते हैं और रिस्क किसी बिजनेस को कैसे अफेक्ट करता है। मैं यहाँ पे दो वर्ड में आपको डिस्टिंक्शन पहले सिखाना चाहता हूँ और वह रिस्क एंड अनसर्टेनिटी। लिखिए आप, risk and uncertainty. Literal meaning है, इंग्लिश मीनिंग इसका है और कोई बात नहीं है। FOI में इसका ज़्यादा यूज़ नहीं है, FOI में दोनों को सेम रखा गया है। तो सर लिटरेचर क्या मीनिंग है इसका? रिस्क का मतलब होता है जिस रिस्क तो है ऑफकोर्स वहाँ रिस्क है उस इन्वेस्टमेंट को करने में, लेकिन फिर भी उसको हम क्वांटिफाई कर सकते हैं, उसको मेजर कर सकते हैं। मुझे पता है कि एक पैटर्न पे रिस्क होगा, एक सिस्टम पे रिस्क होगा, एक हिस्ट्री है उसकी, एक पैटर्न है उसकी, जिसको हम इवेल्युएट कर सकते हैं, जिसको हम जज कर सकते हैं, जिसको हम स्टडी कर सकते हैं। लेकिन अनसर्टेनिटी क्या होता है? इसको जज नहीं किया जा सकता, तभी तो ये अनसर्टेन होता है। आप समझ गए मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? एक बिजनेस के माहौल को देख करके, उसके हिस्ट्री को देख करके, उसके पास्ट रिटर्न्स को देख करके हम रिस्क को इवेल्युएट कर सकते हैं। लेकिन अगर किसी जगह अनसर्टेनिटी है, कुछ पता ही नहीं मार्केट में कब क्या हो जाता है, तो वहाँ पे इवेल्युएशन पॉसिबल नहीं है, इवेल्युएशन पॉसिबल नहीं है। लेकिन मैंने अभी जस्ट कहा है कि आपको FOI के सेंस में दोनों शब्द को एक जैसा ही लेना है, कोई डिस्टिंक्शन नहीं करना है। मैं हर जगह रिस्क वर्ड का ही इस्तेमाल करूंगा। अब आगे देखिए रिस्क कितने टाइप के हो सकते हैं। सबसे पहला रिस्क है मार्केट रिस्क। कुछ कुछ वर्ड मैं इसके बारे में बोलता जाता हूँ। मार्केट रिस्क मैं पहले बोलूँ फिर बाद में बुक से रिवाइज कराऊँ, ये ज़्यादा अच्छा नहीं है, मैं साथ साथ ही डिस्कस करते जाता हूँ। और मैंने आपको शुरू में ही प्रॉमिस कर दिया था कि आज की क्लास न्यूमेरिकल्स थोड़ी कम होगी और थ्योरेटिकल थोड़ी ज़्यादा होगी। अभी आप देखिए मैंने आपको क्या सिखाया था, risk should be differentiate with uncertainty. अभी ये सिखा दिया मैंने आपको, अनसर्टेनिटी और रिस्क में आप डिफरेंस कर सकते हैं। अब बात आती है सोर्स ऑफ रिस्क, कितने तरह के रिस्क हो सकते हैं। उस रिस्क में मैंने क्या कहा, सबसे पहले बात की मैंने आपको मार्केट रिस्क की। भाई मार्केट में जो फ्लक्चुएशंस होते हैं, जो प्राइस में चेंजेस होते हैं, उसकी वजह से जो रिस्क आता है उसको क्या बोलते हैं, उसको मार्केट रिस्क बोलते हैं। आप समझ रहे हैं बच्चों बात को मेरी? अब आपको यस बोलना पड़ेगा, समझ रहे हैं ना? यस सर। देखिए मार्केट में बता दिया, मार्केट में प्राइस की फ्लक्चुएशंस की वजह से रिस्क होता है। ये पूरे टॉपिक को एक साथ देखिए आप। आपके पास किसी के पास ये बुक है क्लास में? नहीं है?
नहीं है। तो आपको दिख रहा है जो मैं दिखाना चाह रहा हूँ आपको? यस सर। और मैं एक बात बताऊं, ये आने वाला दो तीन चार मिनट आपका बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, बहुत ही मज़ेदार होने वाला है, क्योंकि ये एक फाउंडेशन स्टार्ट करे बनाएगा जिससे कि आपको रिस्क का मेजरमेंट कर पाओगे। देखिए क्या है, market price of investment particularly equity shares may fluctuate widely within a short span of time. ये मैंने स्टार्टिंग में ही कहा था कि इक्विटी शेयर की प्राइस क्या होती है, ज़्यादा फ्लक्चुएट करती है शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम में। The reason for this change in price may be varied, उसका रीजन कुछ भी हो सकता है, due to one factor और other factor. Investors attitude may change towards equity resulting in the change in the market price. देखो शेयर मार्केट में हमेशा इक्विटी शेयर होल्डर का क्या होता है, डिसीजन चेंज होता रहता है, मार्केट सेंटिमेंट पे चलता है, किस दिन कौन सी घटनाएं घट जाए, किस दिन मार्केट में शेयर की प्राइस बढ़ जाए घट जाए, इसका कोई हिसाब किताब नहीं। इसी को क्या बोलते हैं, मार्केट रिस्क बोलते हैं। तो बच्चों आप इसके आगे की बातें आप खुद देखिएगा। अगला मैं बात करता हूँ इंटरेस्ट रेट रिस्क। देखिए मार्केट रिस्क तो अलग हो गया जो मार्केट पर डिपेंड करता है। इंटरेस्ट रेट जो होता है ना वो अल्टीमेटली किस पे डिपेंड करता है, आरबीआई पे। क्या आपने आरबीआई का नाम सुना होगा? कहोगे सर इतनी छोटी सी बात भी आपको भरोसा नहीं है कि आरबीआई का नाम सुने होंगे हम। मैं ऐसे ही मजाक कर रहा हूँ, आप ऑफकोर्स आरबीआई का नाम सुने होंगे। आरबीआई क्या करती है, क्वार्टरली आकर के रेट ऑफ इंटरेस्ट को डिसाइड करती है मार्केट में, और वो भी रेट ऑफ इंटरेस्ट कैसे डिसाइड होता है, मार्केट के सिचुएशन के हिसाब से। जैसे अभी देखो पेंडेमिक चल रहा है तो आरबीआई कोशिश क्या करेगा, इंटरेस्ट रेट को कम करें, कम करें, कम करें, क्योंकि सो that कि लोग मार्केट में जाए, इन्वेस्टमेंट करें। हालांकि अभी ऐसी सिचुएशन है कि आप कुछ नहीं कर सकते कि मार्केट कब दोबारा से वापस करेगा, बाउंस बैक करेगा। तो इस सिचुएशन को तो कोई डिस्क्राइब नहीं कर सकता, क्योंकि ये तो मतलब हंड्रेड ईयर्स में भी पता नहीं शायद आया होगा कि नहीं आया होगा। लेकिन जनरली इस सिचुएशन को छोड़ दो, ये बहुत ही एबनॉर्मल सिचुएशन है। अदरवाइज जो सिचुएशंस होते हैं वो एबनॉर्मल में भी नॉर्मल होते हैं। मैं समझ रहा हूँ मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। एबनॉर्मल तो होते हैं लेकिन वो एबनॉर्मल भी नॉर्मल होते हैं। वो एबनॉर्मल भी नॉर्मल क्यों होते हैं? क्योंकि कई बार सुना हुआ होता है वो चीज़, कई बार हुआ हुआ होता है वो चीज़, लेकिन ये तो कभी सुना भी नहीं, कभी देखा भी नहीं है ना हमने देखा ना हमारे पेरेंट्स ने देखा, शायद उनके पेरेंट्स ने भी नहीं देखा, नहीं देखा होगा। तो छोड़िए इन बातों को। अदरवाइज आप ये समझ गए कि इंटरेस्ट, हर इन्वेस्टर जो पैसा लगाता है वो अल्टीमेटली रिटर्न चाहता है, और इंटरेस्ट भी फ्लक्चुएट करता है मार्केट में depending upon the various factors. तो ये क्या हो गया, इंटरेस्ट रेट रिस्क हो गया। इसको खुद से आपको गो थ्रू करना है। तीसरा पॉइंट है परचेजिंग पावर। परचेजिंग पावर और इन्फ्लेशन रिस्क। अब बताइए अगर मार्केट में महंगाई हो जाए, मार्केट में कोई भी चीज़ कॉस्टली हो जाए, तो कॉस्टली होने से बंदे की परचेजिंग पावर घटती है बढ़ती है, बताओ जल्दी बोलो। अगर मार्केट में कोई भी कोई भी इंस्ट्रूमेंट अगर मार्केट में कॉस्टली हो जाए तो बंदे की, इन्वेस्टर्स की परचेजिंग पावर बढ़ेगी या घटेगी?
ऑफकोर्स घटेगी, अगर परचेजिंग प्राइस अगर बढ़ने से परचेजिंग पावर क्या होती है, घटती है। और प्राइस राइज को ही क्या बोलते हैं हम, इन्फ्लेशन बोलते हैं। और ये प्राइस राइज भी वेरियस फैक्टर पे डिपेंड करता है, बहुत सारे फैक्टर पे डिपेंड करता है। अब आज के डेट में देखो प्रोडक्शन अगर कम होगी तो प्राइस राइज हो जाएगा, खासकर जो एसेंशियल कमोडिटीज है उसकी प्राइस राइज हो जाएगी। तो प्राइस राइज भी वेरियस फैक्टर पे डिपेंड करता है। मैं यहाँ पे उन वेरियस फैक्टर को बताने नहीं आया हूँ क्योंकि वो इकोनॉमिक्स का पॉइंट हो गया। यहाँ सिर्फ ये बताने चाह रहा हूँ मैं कि अगर प्राइस राइज होगी तो उससे क्या रिस्क पैदा होगा, और जो रिस्क पैदा होगा वो भी वन ऑफ द रिस्क है। तो परचेजिंग पावर, हाँ यस यस, हाँ देखो देखो आप ये देखो, ये इसकी बात करो, मैं बताता हूँ, दोबारा से बताता हूँ, सुन लो। इंटरेस्ट रिस्क, हाँ देखो अभी मैं आपको, मैं ऐसे एक एफ एम में ये बात सिखा रखा, लेकिन फिर भी मैं सिखाता हूँ, देखो क्या कहानी है। ये रिटर्न की बात क्या करना चाहता हूँ सुनना। मान लीजिए कोई इंस्ट्रूमेंट आप परचेज करते हैं, कितने का, एक सौ पचास रुपये परचेज करते हैं, ठीक है, सॉरी आज उसकी प्राइस है, आपने उसको परचेज किया था सौ रुपये में, ध्यान रहे बच्चा। अब मान लो कि अगर इसकी बेसिक प्राइस क्या है, सौ है, तो बताइए पचास बाय सौ इंटू सौ, आपकी रिटर्न कितनी होगी, फिफ्टी परसेंट, मान गए। अब मान लीजिए कि मार्केट में जो सेलिंग प्राइस है वो तो एक सौ पचास ही रहने वाला है, लेकिन जो आपने परचेज किया उसको महँगा परचेज किया, कितने में परचेज किया, एक सौ बीस में, सपोज करो मैंने किसकी बात करी, एक सौ परचेज, परचेजिंग पावर की। तो अब बताओ हंड्रेड रुपीज़ से डिवाइड, सॉरी एक सौ बीस से डिवाइड करो तो कितना है बताओ जरा, ये ये आया तीस डिवाइड बाई एक सौ बीस मल्टीप्लाई हंड्रेड, बताओ क्या आएगा, कैलकुलेट करके बताओ कितना आएगा, ट्वेंटी फाइव परसेंट। आप देख रहे हो आपकी क्या, आपकी रिटर्न यहाँ पे कितनी आई थी, पचास परसेंट, यहाँ कितनी आई थी, पच्चीस परसेंट। आपने पहले जब, पहले जब परचेज किया था कितने का परचेज किया था, हंड्रेड रुपीज़ का, और उस वक्त रिटर्न क्या पचास, अब परचेज कितने किया, एक सौ बीस रुपये का, और रिटर्न किया पच्चीस। तो देखो अगर परचेजिंग कॉस्ट उसकी बढ़ गई है, देखते हो, तो रिटर्न क्या हुई, घट नहीं गई है, रिटर्न घट गई है ना, देखो कॉस्ट बढ़ गई तो रिटर्न क्या हो गई है, घट गई है। तो ये इस सेंस में बात कर रहा है, इनवर्स रिलेशन इस सेंस में बात कर रहा है। आप समझ गए बात को, समझ गए पक्का? लेकिन मुझे आगे चल के इसको दोबारा से बोलने का मौका मिलेगा। अभी मैं पतली गली से निकलना चाहता था, लेकिन आप क्लास में भी ऐसा ही करती थी, आप ढूंढ के निकालती थी कोई ना कोई वर्ड और मुझे दोबारा से उनको बोलना पड़ता था। ठीक है जी। तो कहोगे सर आप पतली गली से निकलना क्यों चाहते थे? क्योंकि आने वाले वक्त में ये बातें डिस्कस हो रही थी, होने वाली थी, तो मैं अभी इसको डिस्कस नहीं करना चाहता, कोई बात नहीं, डिस्कस कर लिया तो अच्छी बात है। तो हंड्रेड से हंड्रेड ट्वेंटी हो गया, फिफ्टी से देखो ट्वेंटी फाइव हो गया, रिटर्न घट गया, इसलिए रिवर्स रिलेशन की बात कर रहा है। ठीक है बच्चों, आगे बढ़े, ठीक है। अब मैं वाप-, मैं फिर आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इन बात पे वापस आ जाओ जो रिस्क की बात मैं करना चाहता हूँ। पूरा कंसंट्रेट रिस्क पे करो और किसी पर रिस्क कंसंट्रेट मत करो। तो आपने क्या देखा, मार्केट रिस्क, आपने देखा इंटरेस्ट रेट रिस्क, आपने देखा परचेजिंग पावर रिस्क, ये तीन रिस्क है। अब ये बताओ, अगर ये तीन रिस्क मार्केट में होगा, अगर मार्केट आज अगर पेंडेमिक सिचुएशन है तो वो सिचुएशन क्या मेरे लिए है, क्या तुम्हारे लिए है, बताओ किसके लिए है? सबके लिए है। तो कुछ रिस्क ऐसे होते हैं जो सबके लिए होते हैं, कुछ रिस्क ऐसे होते हैं जो सब, सबके लिए होता है। वो रिस्क किसी को पहचानता नहीं है, वो सबके लिए रिस्क होगा। मार्केट में जितने भी प्लेयर्स हैं सबके लिए समान रूप से रिस्क होगा। और जो रिस्क सबके लिए होता है उसको बोलते हैं हम सिस्टमेटिक रिस्क। क्या बोलते हैं उसको, बोलो? Systematic risk. लेकिन जो मैं अब रिस्क के बारे में बात कर रहा हूँ वो रिस्क सबके लिए नहीं होता है, वो आपके बिजनेस के मैनेजमेंट पे डिपेंड करता है। नहीं करेगा बताओ जरा। जैसे मान लो अभी बताता हूँ, अभी पेंडेमिक सिचुएशन है, रिस्क सबके लिए है। इस सिचुएशन में रिस्क सबके लिए है, बराबर रिस्क है। पेंडेमिक का रिस्क तो सबके लिए है, उससे नुकसान होने का रिस्क तो सबके लिए है, उसके वजह से जो मार्केट में फ्लक्चुएशंस होगा, इंटरेस्ट में चेंजेस होगा, परचेजिंग पावर घटेगी बढ़ेगी, वो सबके लिए होगा। लेकिन इस पेंडेमिक सिचुएशन में भी कई लोग ऐसे होते हैं जो अपना दिमाग लगाते हैं, बात समझ रहे हो, कोशिश करते हैं। जैसे मान लो कि मैंने थोड़ा सा दिमाग लगाया और मैंने ये ऑनलाइन classes, लाइव classes आपसे शुरू करी। सपोज को छोटा सा, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मैं बहुत बुद्धिमान हूँ, बहुत दिमाग वाला हूँ, मैंने थोड़ी सी कोशिश करी। अगर मैंने थोड़ी सी कोशिश करी, दिमाग लगाया, तो और अगर मान लो मेरे कंटेम्प्रेरी को दूसरा इंस्टीट्यूट ने दिमाग नहीं लगाया, तो ऑफकोर्स हम दोनों इंस्टीट्यूट के रिटर्न पे क्या होने वाला है, बोलो ना, फर्क पड़ने वाला है। हमारे दोनों के रिटर्न पे फर्क पड़ने वाला है, हमारे दोनों के रिस्क पे भी फर्क पड़ने वाला है। तो आपकी जो मैनेजमेंट है, आप जो अपने आप से डिसीजन लेते हैं, उस पे भी आपका रिस्क डिपेंड करता है। तो दो रिस्क के बारे में बात कर रहा हूँ, उसमें पहला रिस्क क्या है, बिजनेस रिस्क, और उसमें दूसरा से दूसरा क्या है, फाइनेंसिंग रिस्क। ये दो रिस्क जो होते हैं ये आपके मैनेजमेंट पर डिपेंड करता है। तो मैं इसको दिखाता हूँ, बिजनेस रिस्क पहले देख लीजिए क्या चीज होता है। Business risk refers to the variability in income of the firm and expected dividend therefrom. अभी मैंने जस्ट एग्जांपल दिया कि मैं अगर काम कर रहा हूं इस पेंडेमिक में भी तो मेरी रिटर्न ज़्यादा होगी तो मेरा रिस्क कम होगा। कोई लोग काम नहीं कर रहे हैं या हमसे भी ज़्यादा काम कर रहे हैं तो उसके हिसाब से उनका रिस्क डिसाइड होगा। Resulting from the operating conditions, भाई मैं जो काम कर रहा हूँ क्या ऑपरेटिंग कंडीशन तो है, operating conditions in which the firm have to operate. For example, if the earning or dividend of a company are expected to increase 6%, however the actual increase is 10% or 2%, the variation in actual earning that the expected earning refers to the business risk. आप इसको और डिटेल पढ़ लीजिएगा, लेकिन मैं कहना चाहता हूँ हर बिजनेस की अपनी अपनी मैनेजमेंट होती है, हर बिजनेस का काम करने का तरीका होता है, उस तरीके के हिसाब से वो कमाता है और कमाई के हिसाब से डिविडेंड अपने शेयर होल्डर को बांटता है, तो उस हिसाब से उसको क्या बोलते हैं, बिजनेस रिस्क बोलते हैं। अगर ऑफकोर्स रिटर्न ज़्यादा होगी तो रिस्क कम होगा, वाइस वर्सा। फाइनेंसिंग रिस्क आ जाइए।
फाइनेंसिंग रिस्क ये होता है, जैसे मान लो कि मैं एक बिजनेस चलाता हूँ, ध्यान सुनना, बहुत जल्दी बताता हूँ क्योंकि एफ एम में पढ़ रखा है। मैं एक बिजनेस चलाता हूँ, मेरी कैपिटल पचास लाख की है। अगर मैं बहुत फास्ट बोलता हूँ तो मुझे रोक सकते हैं आप, मुझे रिपीट करवा सकते हैं आप। मेरी कैपिटल पचास लाख की है और पचास लाख में पैंतालीस लाख रुपए मैंने लोन ले रखा है, अब पाँच लाख में मेरे इक्विटी शेयर्स है। तो लोन लेना को क्या बोलते हैं? लीवरेज बोलते हैं। कैसी बात करते हो, एफ एम मैंने जान निकाल दी थी मैंने लीवरेज की, तो पढ़ा पढ़ा के आप लोगों को। लोन को क्या बोलते हैं? लीवरेज बोलते हैं। तो आपका बिजनेस क्या है? हाईली लिवर्ड फर्म है। हाईली लिवर्ड मतलब बहुत ज़्यादा लोन आपने ले रखा है। और जानते हो जब किसी कंपनी में लोन ज़्यादा होता है तो उस कंपनी में इन्वेस्टर्स इक्विटी परचेज करना पसंद नहीं करता है, उसको डर लगता है, उसको लगता है यार ये बंदा तो कभी भी डूब सकता है, इतना लोन ले रखा है इसने। बात समझ गए? जब इतना लोन ले रखा होता है बंदा तो कोई भी शेयर होल्डर्स उसमें कंपनी में पैसा लगाना नहीं चाहता। उसको पता है ये जो कमाएगा सारा सारा लोन का इंटरेस्ट भरने में चुका देगा, तो ये क्या करेंगे। तो हाईली लिवर्ड फर्म जो होते हैं उस लिवर्ड फर्म की फर्म की रिटर्न क्या होती है? कम होती है, उसमें रिस्क भी ज़्यादा होता है, शेयर होल्डर उसमें पैसा लगाना नहीं चाहता है। इसका उल्टा आप खुद ही समझ लो कि कम लिवर्ड होगा तो कम रिस्क होगा। मान गए जी बच्चों? तो अल्टीमेटली लीवरेज आपकी ज़्यादा है या लीवरेज आपकी कम है, ये बात किस पे डिपेंड करता है? आपके मैनेजमेंट पे डिपेंड करता है। हालांकि लीवरेज के बारे में जो मैंने बातें आपसे करी है करी है कि लीवरेज ज़्यादा होने से ज़्यादा रिस्क होता है, ये भी अपने आप में एक थ्योरेटिकल आर्ग्यूमेंट ही है, ये हंड्रेड परसेंट ट्रू नहीं है। आप जानते हैं कोई भी कॉन्सेप्ट हंड्रेड परसेंट ट्रू नहीं होता, उसमें भी कुछ ना कुछ लूप होल्स निकल ही जाते हैं। लेकिन अभी मुझे वो नहीं निकालना है, जो मुझे बताना है वो बताना है। क्या बताना है कि highly levered firm is more risky than the less levered firm. You understand that now? Is the point clear? Yes sir, this is called financing risk. और ये financing risk and business risk is not the universal risk, it depends upon the business management and that is why this is called what? Unsystematic risk. ये क्या कहलाता है बच्चे, बोलो ना? अनसिस्टमेटिक रिस्क। तो देखो अल्टीमेटली इन्होंने क्या किया है कि पूरे पूरे रिस्क को दो हिस्से में बांट दिया है। एक आपका है सिस्टमेटिक रिस्क जो हर बिजनेस के लिए है, और दूसरा अनसिस्टमेटिक रिस्क जो हर बिजनेस के लिए नहीं है। तो बताइए आपके बिजनेस या आपके ज़िंदगी को कौन ज़्यादा प्रभावित करने वाला है, सिस्टमेटिक रिस्क या अनसिस्टमेटिक रिस्क? प्रभावित तो दोनों करेगा, हाँ, लेकिन आप किसके लिए रिस्पॉन्सिबल हैं? अनसिस्टमेटिक रिस्क के लिए रिस्पॉन्सिबल है। ऑफ कोर्स बच्चे, बात समझ गए आप लोग, बहुत खुशी है मुझे आप समझ गए। तो कभी कभार क्या होता है कि टीचर ना थ्योरी डिस्कस करने से डरता है। मैं फ्रैंकली बोलता हूँ, मैं खुद भी डरता था कि मैं थ्योरी स्टार्ट करूँ नहीं करूँ, लेकिन अगर थ्योरी को भी थोड़ा ढंग से प्रेजेंट किया है तो कौन कहता है थ्योरी इंटरेस्टिंग नहीं होता है? ऑफकोर्स थ्योरी इंटरेस्टिंग। देखिए सिस्टमेटिक रिस्क में कौन कौन से पॉइंट है यहाँ सामने देखिए, सिस्टमेटिक रिस्क में ये सारे पॉइंट है। पहला पॉइंट क्या देखिए, markets market such as money supply, inflation, economic recession, interest rate policy of the government, political factor, credit policy, tax reforms. देख लिया जी बच्चों, ये सारी बात आपकी कौन सी है? सिस्टमेटिक रिस्क है। उसके बाद अनसिस्टमेटिक रिस्क में आ जाओ, आप कहीं लिख लीजिएगा पॉइंट बना करके आप लोग, मैं जो जो बातें बोल रहा हूँ ना हाईलाइट कर रहा हूँ वो सभी इंपॉर्टेंट हैं।
ठीक है। The unsystematic risk is represented by the fluctuation in the return from the investment due to factor which are specific to the particular firm, specific to the particular firm, not the market as a whole. The factors, these factors are same which are responsible for the business risk or financial risk. ठीक है, बिजनेस रिस्क और फाइनेंशियल रिस्क जो ऊपर बताया था मैंने आपको, उसमें इसको दोबारा से यहाँ पे लिख दिया है। यस सर, आपने बढ़िया से बता दिया इस बारे में। अब आइए इसके बारे में ग्राफ पे ग्राफिकल इसका प्रेजेंटेशन करते हैं, इसका ग्राफिकल प्रेजेंटेशन करते हैं। देखिए जी, जब मैं बात करूं इसको ग्राफिकल प्रेजेंटेशन की तो देखिए, ठीक है बच्चे, राइट, उसके बाद एक लाइन स्ट्रेट लीजिए और स्ट्रेट लाइन, ठीक है सर। अब देखिए, अभी आपने देखा क्या कि यहाँ पे लिखिए risk in terms of percentage, और यहाँ पे लिखिए क्या, number of securities in portfolio. इसका मीनिंग भी समझाऊंगा अभी आपको। सिक्योरिटीज इन पोर्टफोलियो, आपने सुना है क्या पोर्टफोलियो का मतलब क्या होता है? जल्दी सिखाता हूँ, सुनो क्या होता है। एक इन्वेस्टर्स क्या करता है, अपना सारा पैसा ना एक ही जगह इस्तेमाल नहीं, एक ही जगह इन्वेस्ट नहीं करता है। ये अच्छी डिसीजन, अच्छा डिसीजन नहीं माना जाता है, क्योंकि एक कंपनी का डूब गया तो सारा पैसा आपका डूब गया। तो उससे बचने के लिए क्या करता है वो, डिफरेंट डिफरेंट कंपनी में डिफरेंट डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट्स में लगाता है। कुछ शेयर्स में, कुछ डिबेंचर्स में, कुछ बॉन्ड्स में, कुछ गवर्नमेंट बॉन्ड्स में अलग अलग लगाता है, क्योंकि अगर कुछ नुकसान हुआ तो किसी एक का, एक का ही नुकसान होगा। तो ये जो अलग अलग आपने इंस्ट्रूमेंट परचेज किया ना, इसी इंस्ट्रूमेंट के एक बास्केट में रख दो, उसको क्या बोलते हैं, पोर्टफोलियो बोलते हैं। बात समझ गए? तो आपके बास्केट में अगर एक ही इंस्ट्रूमेंट है तो इसका मतलब बहुत रिस्क है, और बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट्स इसका मतलब आप कम रिस्क में है। तो रिस्क को रिड्यूस करने के लिए क्या करता बंदा, सिक्योरिटीज का पोर्टफोलियो तैयार करता, बहुत सारे सिक्योरिटीज लेता है वो लोग। बात समझ गए बच्चे, पक्की बात? यस सर। अब देखिए, अब देखिए ये जो लाइन मैंने स्ट्रेट लाइन लिया है, इस लाइन पे जो रिस्क है इसको बोलते हैं सिस्टमेटिक रिस्क। क्या बोलते हैं इसको? क्योंकि सिस्टमेटिक रिस्क जो होगा वो सबके लिए क्या होगा, सेम होगा, वो चेंज होने वाला नहीं है, इसलिए एकदम बिल्कुल इसको स्ट्रेट लाइन रखा है। लेकिन इसके बाद जो है सो अनसिस्टमेटिक रिस्क और वो कैसा है, वो ऐसा है, वो बिल्कुल डाउनवर्ड जाएगा और इसको मिलने की कोशिश करेगा। किसको? अनसिस्टमेटिक रिस्क के लाइन को मिलने की कोशिश करेगा, लेकिन वो कभी मिल नहीं पाएगा, क्योंकि मिलने का मतलब ये हुआ तभी मिल पाएगा, सिस्टमेटिक रिस्क को तभी मिल पाएगा। ये है कौन सा रिस्क आपका, अनसिस्टमेटिक।
ये ऑलवेज कोशिश करेगा, लेकिन इससे मिल नहीं पाएगा। आप समझ पा रहे हैं मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? सिस्टमेटिक रिस्क से मिल नहीं पाएगा। क्यों? क्योंकि सिस्टमेटिक रिस्क से मिलने का मतलब हुआ कि अनसिस्टमेटिक रिस्क ज़ीरो हो गया, और जबकि ऐसा हो नहीं सकता, अनसिस्टमेटिक रिस्क कभी भी ज़ीरो नहीं होगा। लेकिन एक बात नोटिस किया आपने कि जैसे जैसे आपका पोर्टफोलियो क्या होता है, बढ़ता जाता है। पोर्टफोलियो समझ गए? जो नंबर ऑफ पोर्टफोलियो क्या हो रहे हैं आपके, बढ़ते जा रहे हैं, आप ज़्यादा डाइवर्सिफाई हो रहे हैं। डाइवर्सिफाई मतलब समझे, आप ज़्यादा इंस्ट्रूमेंट परचेज कर रहे हैं, ज़्यादा इंस्ट्रूमेंट परचेज कर रहे हैं, ज़्यादा डाइवर्सिफाई हो रहे हैं। तो डाइवर्सिफिकेशन से क्या हुआ कि आपका रिस्क अपने आप क्या हो गया, कम होता गया। लेकिन कौन सा रिस्क कम हो रहा है आपका, बताओ जल्दी से बच्चों, आपका कौन सा रिस्क? अनसिस्टमेटिक रिस्क कम हुआ है। सिस्टमेटिक रिस्क हर जगह सेम ही है, हर जगह सेम ही है। तो कोई भी आपसे पूछेगा कि बच्चे बताओ कि अनसिस्टमेटिक रिस्क को कम करना हो, ठीक है ना, आपके जो मैनेजमेंट की वजह से जो रिस्क आता है उसको कम करना हो, तो उस रिस्क को कम करने के लिए क्या करना चाहिए, पोर्टफोलियो बढ़ाना चाहिए। बीइंग इन्वेस्टर्स मुझे क्या करना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा इंस्ट्रूमेंट परचेज करना चाहिए, सो that कि हमारा सारा चीज़ एक ही जगह ना हो और रिस्क से हम क्या कर सकें, बच सकें। ठीक है, आगे चल करके मैं देख सकता हूँ यहाँ पे इसको और भी फॉर्मुलाइज किया गया है, लेकिन हेलो, आप सुन रहे हैं? आगे चल के मैं दे, मैं देख सकता हूँ यहाँ पे इसको और भी फॉर्मुलाइज किया गया है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि ये जो फॉर्मूला है यहाँ से आगे की कहानी मैं अगले क्लास में स्टार्ट करना चाहता हूँ। आप क्या कहोगे बताओ? यहाँ से सिस्टमेटिक अनसिस्टमेटिक रिस्क पर जाके एक टॉपिक कंप्लीट होता है और यहाँ से आगे इसको फॉर्मुलाइज किया जाता है और फिर जाके और थोड़ा सा देखो कुछ ही पेज के बाद क्या हो रहा है कि आपके सामने न्यूमेरिकल्स आने लगेंगे। मैं देख सकता हूँ कि इसके न्यूमेरिकल्स आएंगे जिसमें आपको डेविएशंस, स्टैंडर्ड डेविएशंस बहुत सारी चीज़ सीखना पड़ेगा। तो मैं अगली क्लास में क्या कराने वाला हूँ उसको दिखा देता हूँ आपके सामने, ये कराने वाला हूँ, ये R equals to I R F plus alpha. और इस नोट के साथ बात समझ रहे बच्चों, आज की क्लास को मैं ख़त्म करता हूँ। बात समझ गए?